ये अजंता केव का 39 या 26 नंबर की ये Caves है। तो ऐसी Caves maharashtra में 1300 Caves है, पूरा maharashtra में 1300 Caves है। तो उसमें पूरा भगवान बुद्ध का जीवन उन्होंने उतारा है। तो ये जो Caves है 26 नंबर की, ये है 39 फीट लंबी है, उसकी लंबाई 39 फीट है। इसमें जब भी भगवान महाबुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ उसी वक्त का इसमें पूरे दृश्य बताए हैं। तो आप देखोगे कि यहाँ नीचे जो भिक्षु लोग बैठे हैं, एक एक भिक्षु हर एक पोज में बहुत शोकाकुल है, और जो ऊपर दिखते हैं वो सब देवी देवता भी, भगवान बुद्ध का जब भी महापरिनिर्वाण हुआ था तो ये सब देवी देवता भी वहां मौजूद थे, उनको फूल चढ़ाने के लिए, उनकी वंदना करने के लिए थे। तो आप देखो कि, कि भगवान बुद्ध का जब भी महापरिनिर्वाण हुआ तो उसकी हर एक स्टेप की जानकारी वहां उसी वक्त अरहंत अनिरुद्ध को होती थी। तो भगवान का प-, प्रथम प्रहर में जब निर्वाण की प्रोसेस शुरू हुई तो भगवान पहले ध्यान में गए, दूसरे ध्यान में गए, तीसरे ध्यान में गए और आखिरी में निर्वाण पोजीशन में गए। तभी तक उनका महापरिनिर्वाण में वो नहीं गए थे। उसके बाद फिर वो नीचे आए, यानी निर्वाण पोजीशन से नब्बे प-, ध्यान से लेके प्रथम ध्यान में वो आए और वो उसी वक्त उन्होंने अपनी आखिरी सांस छोड़ी और महापरिनिर्वाण में उन्होंने प्रवेश किया। महापरिनिर्वाण का अर्थ हमारे समझदार लोगों के भाषा में अगर कह दूं तो जैसे दिया होता है तो दिया की बाती बुझ जाती है, उसका तेल बुझ जाता है और वो बाती का पुनर्जन्म कभी भी नहीं होता है, वो बुझ जाती है। वैसे ही जब भी महापरिनिर्वाण होता है सम्यक संबुद्ध का तो वो पुनः जन्म नहीं लेते, वो सारे दुखों से परे होते हैं, वो मुक्त होते हैं, न उनका उत्पाद होता है न उनका व्यय होता है। वहां अपरिमित सुख रहता है, शांति रहती है, उनका पुनर्जन्म नहीं होता है, क्योंकि उसे हम लोग महापरिनिर्वाण कहते हैं।
और
तो ये वहां पे Caves है।
और गुरुजी जब जा, मुझे जानना था कि ये Caves हम कहाँ देख सकते हैं, ये कहाँ पे है?
मैंने ये पहले कहा है कि ये वेरूल अजिंठा में है। वेरूल अजिंठा ये Caves अभी पहला वो उसका नाम था aurangabad, लेकिन अभी उसका नाम है Sambhajinagar करके, शिव छत्रपति Sambhajinagar उसका नाम अभी बन गया है। वहां से कुछ 120 किलोमीटर लंबाई में ये Caves एक पर्वत में है। उसका आकार अर्धचंद्राकृति है। उस जमाने में जब भी लॉर्ड बकिंगहैम ने उसका रिसर्च किया था तो उन्होंने वो पूरा पाया था कि वो सब मिट्टी से भरा हुआ था। उन्हें उसकी खुदाई की और उन्होंने सोचा कि इतनी सारी Caves है वहां, ये कैसी बनाई गई होगी। तो वहां के उस जमाने के जो भी राजा थे और जो भिक्षु लोग थे वो इसका ध्यान करके छन्नी हथौड़ा से इसका निर्माण करते थे। तो यहाँ बुद्ध के, पुराने बुद्ध के भी काफी कुछ Caves है, उनका चित्र है, उनकी शिल्प है, उनकी मूर्तियां भी है। तो हर एक Caves उसमें पूरा भगवान बुद्ध के बारे में, वो पुराने भगवान बुद्ध के बारे में जो हम लोगों के लिए जातक कथा में हम लोग पढ़ते हैं, उनकी सब कुछ जानकारी है। वहां तो छोटी छोटी बातें ऐसे दिखती कि आज के लड़कियां जो पोनी पहनती है ना, तो वहां वैसे भी स्त्रियां बताई गई है। जैसे प्रोसेस निकलता है, घोड़े पर चलता है, शादी की जो प्रोसेस होती है वो भी छोटी छोटी बारीक चीजें वहां लिखी है, उन्होंने वो सब Caves में बताई है। वैसे प्रसन्नजित राजा हो, बिंबिसार राजा हो, भगवान बुद्ध की बचपन हो, माया देवी हो और महापरिनिर्वाण हो, तो पूरा के पूरा शिल्प उसमें उन लोगों ने लगाया। इसको कहते हैं कि इसको 300 साल लगे बनाने में। और जब भी उधर अंधेरा रहता था तो एक नीचे बीच में एक नदी थी, तो वो भिक्षुओं ने वहां के उन्होंने वो नदी का पानी और कांच के सहारे उसका परिवर्तन करके ये Caves में उन्होंने क्या की, प्रकाश डाला और फिर वो Caves बनाते रहते थे। वो भी बनाते वक्त उन्होंने उनकी छह सती होती है, जिन्हें बुद्धानुसती, धम्मानुसती, संघानुसती, मरणानुसती, देवतानुसती, ऐसी जो छह सात प्रकार की सती है, वो सती को स्मरण करते हुए उन्होंने छन्नी छन्नी हथौड़े से उनको बनाया है। तो इसका काफी लंबा चौड़ा इतिहास है। वो government of maharashtra, government of India ने उनके ऊपर किताबें निकाली है और काफी लोगों ने इसके ऊपर संशोधन किया है। अभी इसकी स्थिति पुरानी वजह के होने की वजह से इसकी टूट फूट भी हो चुकी है और उसके ऊपर कुछ समाज विकृत लोगों ने, बच्चों ने जब भी लोग आते हैं तो अपने नाम लिखते हैं, तो वहां भी प्रोटेक्शन अभी गवर्नमेंट कर रही है, उसका संवर्धन।
सुरक्षा भी वो लोग करने की कोशिश है। अभी एक जागतिक heritage बन गया है, जग में इसका नाम है, ये प्रोटेक्टेड एरिया है।
unesco को unesco.
unesco ने इसका दखल ली है और दुनिया में इसको प्रोटेक्ट किया है। आप देखोगे कि ये जो दिखते हैं ना, जैसे तकिया में जब भी कोई सोता है तो तकिया कैसी दब जाती है, है ना, तो ये तकिया कैसी दब गई है ये भी दिखता है। और भगवान बुद्ध का निर्वाण पोजीशन में जैसे इनका स्माइल इतना है, इतनी कोई भी देख के आज भी प्रसन्न होता है। और उनके, उन्होंने जब ये, ये हाथ उनके तकिया के ऊपर रखिए और, अ, गर्दन के नीचे रखिए तो उनकी सिर्फ ये उंगलियां दिखती है और उसके ऊपर वो दूसरा भी उंगली दिखता है। और वो उन्होंने हाथ पर चिवर भी लगाया है ताकि वो चिवर से उनको कुछ सहारा मिले। ऐसी ये पोजीशन है। तो हम लोग इनके स-, इतनी जितने भी बारीक बारीक हम लोग देखेंगे तो हम लोगों को उतनी ही उससे प्रेरणा मिलेगी। हम लोग उसके ऊपर रिसर्च करते हैं, आज भी कई कई लोग इसके ऊपर पीएचडी करते हैं, तो भी संशोधन पूरा नहीं हुआ है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सुखी हो, मंगल।